कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है। इस दौरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुई है। पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है। भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है। मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं। साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है। विश्व भर में करोडो जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है। सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है। हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है। निश्चित तोर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है। ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है। लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है। सतर्क रहते हुए, ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए, अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है। आज जब दुनिया संकट में हैं, तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा। हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा। साथियों, हम पिछली सताब्दे से ही लगातार सुनते आए हैं, कि 21 सदी हिंदुस्तान की है। हमें कोरोना से पहले की दुनिया को, वैशिक व्यवस्थाओं को, विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है। कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं, उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं। जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं, तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो, ये हमारा सपना ही नहीं, ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है। लेकिन इसका मार्ग क्या हो। विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है। आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत। साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं। इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई हैं। एक संदेश लेकर आई हैं। एक अवसर लेकर आई हैं। मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं। जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी। N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था। आज स्थिती ये हैं कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं। ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को अउसर में बदल दिया। आपदा को अउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है। साथियों, आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है। आज जोरों पर है। विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है। वसुधैव कुटुम कंप है। विश्व एक परिवार। भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है। तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है। भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शांती की चिंता होती है। जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो। जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमिही, पुत्तो अहम पृत्विय इसकी सोच रखती हो। जो पृत्वी को मा मानती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्वर बनती है, तब उससे एक सुखी सम्रुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है। भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है। भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो कूपोशन हो पोलियों हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती अगर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोड दे सवाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जकड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पूर्व कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की रह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्लोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे यह हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिति में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल्प शक्ति हैं हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल्प शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की ये भव्य इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर एकनोमी एक ऐसी एकनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इन्फास्ट्रक्चर एक ऐसा इन्फास्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्ट्रिम एक ऐसा सिस्ट्रम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेक्नोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुवत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्त होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत भ्यान आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्ता की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिजी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम वर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्तमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जंदमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकता हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेस को प्रोशाइद करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीश परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिस्तितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्षन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं ठेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान वेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो गरों में काम करने वाले भाई बहने उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं तपच्या किया है जाक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब यह हैं उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आरति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो स्रमीक हो प्रवासी मदूर हो हो पशुपालक हो हमारे मच्वारे साती हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा साथियों कोरोना संगट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग लोकल मार्केट लोकल सप्लाइच चेन इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है संगट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरुरत नहीं बलकि हम सब की जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया उनकी ब्राणिंग की उन पर गर्व किया तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं बलकि उनका गर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्राण्ड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास्ता लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइन्टिस बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंद्गी सिर्फ और सिर। कोरोना की इर्दिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे, दोगजदुरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे. इसलिए लॉक्डाउन का चौथा चरान, लॉक्डाउन फोर, पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा. राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर लॉक्डाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी. मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम कौरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे. साथियों, हमारे यहां कहा गया है, सर्वम आत्म वशम सुखम, अर्थात, जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सूख है. आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती हैं, 21 वी सदी, भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा. इस दाइत्व को, 130 करोर देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी. आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा. अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है. जब आचार, विचार, कर्तब्य भाव से सराबोर हो, कर्मणता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है? हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं, हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे. इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ. आप अपने स्वास्थ का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए. बहुत-बहुत धन्यवाद. झाल